महँगाई से परेशान जनता के लिए राहत की खबर। आने वाले दिनों में खाद्य तेल के दामों में कुछ कमी देखने को मिल सकती है। ऐसा इसलिए क्योंकि वैश्विक बाजार में खाद्य तेल के दामों में भारी गिरावट आई है, जबकि भारत में ग्राहकों को उतना फायदा अभी तक नहीं मिला है। palm oil में भारी गिरावट आ चुकी है, जिसकी वजह से सभी प्रकार के खाद्य तेल में गिरावट देखने को मिल रही है। वैश्विक स्तर पर तेल के दामों में भारी गिरावट के चलते ग्राहकों को फिलहाल उसका लाभ नहीं मिला है, लेकिन खुदरा बाजार में अधिकतम खुदरा मूल्य जरूरत से कहीं ज्यादा रखा गया है। खुदरा कारोबारी एमआरपी के बहाने ग्राहकों से ज्यादा कीमत वसूल रहे हैं। विदेशों में जिस मात्रा में दाम कम हुए हैं, अगर उतनी ही कीमत भारत में भी कम कर दी जाए तो तेल के दाम में अभी भी भारी गिरावट देखी जा सकती है। बाजार में palm oil के दाम इतने कम हो गए हैं कि इसके आगे कोई खाद्य तेल नहीं टिक पा रहा। बाजार जानकारों का कहना है कि अगर palm oil इसी तरह सस्ता बना रहा तो सोयाबीन, मूंगफली और बिनौला की फसल को लेकर दिक्कत आ सकती है, क्योंकि मार्केट में अगर palm oil सस्ता रहा तो दूसरे तेल के दाम इससे प्रभावित रहेंगे, जिससे किसानों को समस्या हो सकती है। कयास ऐसे भी लगाए जा रहे हैं कि सरकार किसानों के हित में फैसला लेने के लिए कुछ कदम उठा सकती है। सरकार का लक्ष्य है कि त्योहारों के दौरान कीमतें नहीं बढ़े। इसके लिए सरकार कई तरीके से काम कर रही है। import duty कम करने के अलावा सरकार बाजार में पर्याप्त स्टॉक पर नजर बनाए हुए है। खाद्य तेल में आगे और कटौती की फिलहाल संभावना जताई जा रही है। Bureau report, market times TV.